देखिए, सरकार बनाना तो अलग मसला है। पहली बात है कि सत्रह विधायक को तोड़ने से विधायक का एंटी डिफेक्शन लॉ में उनकी सदस्यता को बचाने का भी प्रश्न है। छियालीस ऐसे गांव और बसावट हैं जहां तक अभी सड़क का निर्माण नहीं हुआ। अब सोच सकते हैं कि सरकार कहती है कि हमने प्राथमिकता के आधार पर सारे सड़कें बनवा दी। विकास का वो है सड़क, स्वास्थ्य और शिक्षा, ये तीन चीज़ों का हम लोग विकास करना चाहेंगे, प्रयास कर रहे हैं। लेकिन वहाँ पे सबसे बड़ा जो दिक्कत है कि हर काम में जनता दल यूनाइटेड के लोग सरकार का सहारा लेकर के पदाधिकारियों से अनावश्यक हस्तक्षेप करवाते हैं, जिसके चलते विकास की गति को जो बल मिलना चाहिए वो गति को बल नहीं मिल रहा।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं news4Nation. हमारे साथ बात करने के लिए आरजेडी के इस्लामपुर के विधायक राकेश रोशन जी हैं। सर, श्याम रजक ने यह दावा किया है कि सत्रह जेडीयू के विधायक जो हैं वो उनके संपर्क में हैं और पाला बदलेंगे जल्द ही। ऐसा क्या उनकी बातों में दम लग रहा है?
देखिए, श्याम रजक जी बहुत दिनों तक जनता दल यूनाइटेड में रहे हैं और वहाँ के लोगों से उनका बहुत ही नज़दीक का रिश्ता रहा है। वो कुछ भी यदि बोल रहे हैं तो राजनीति में संभावनाएं तो हर जगह खुली हुई है, कुछ भी संभव है, हो सकता है उनके वो कहीं ना कहीं से लोगों की राय को जान के ही बोल रहे हैं, इसलिए उनके वक्तव्य को इग्नोर करके चलना तो हम लोग समझते हैं उचित नहीं है। कहीं ना कहीं से इस वक्तव्य में उनकी सच्चाई है।
सत्रह विधायक इधर से आ जाएंगे तो सरकार बन जाएगी। आप
देखिए, सरकार बनाना तो अलग मसला है। पहली बात है कि सत्रह विधायक को तोड़ने से विधायक का एंटी डिफेक्शन लॉ में उनकी सदस्यता को बचाने का भी प्रश्न है, तो उसके लिए संख्या बल का कुछ कमी है। अब आगे क्या रणनीति होगा वो हम लोग के नेता तय करेंगे, उसके हिसाब से आपको भी पता चलेगा, हम लोग को भी पता चलेगा। अभी कोई ऐसा हमारी जानकारी में ऐसा नहीं है कि एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत कोई फंस करके मेंबर जो है इधर से उधर होगा।
एक बात बताइए कि आप विधायक बन के आए हैं इस्लामपुर विधानसभा क्षेत्र से, चुनाव जीतने के बाद लगातार क्षेत्र में भी बने हुए हैं। जो वादा आपने चुनाव के दौरान जनता से किया, उन वादों को पूरा करने के लिए क्या-क्या कर रहे हैं?
देखिए, सबसे पहली बात तो है कि जन समस्या के निदान के लिए एक जनप्रतिनिधि को हमेशा पहल करना चाहिए और उसी को हम लोगों ने प्राथमिकता दे करके जब से मैं चुनाव जीता हूं अपने निर्वाचन क्षेत्र में ही लगातार जनता के बीच में हूं।
और हमारा नालंदा जिला है जहाँ से नीतीश कुमार खुद आते हैं और कहते हैं कि bihar में विकास की बहुत बड़ी गति नालंदा में मिली है और नालंदा विकास के मामले में अव्वल है। आप लोग भी दिखाते रहे अपने चैनलों के माध्यम से। लेकिन मेरा कहना है कि सरजमीन पर सच्चाई जो है पूर्णतः भिन्न है। वहाँ के हालात जो है आप देखेंगे तो अभी भी हमारे निर्वाचन क्षेत्र में खास खास करके छियालीस ऐसे गांव और बसावट हैं जहां तक अभी सड़क का निर्माण नहीं हुआ। अब सोच सकते हैं कि सरकार कहती है कि हमने प्राथमिकता के आधार पर साढ़े सड़कें बनवा दी और इस्लामपुर विधानसभा क्षेत्र में छियालीस सड़क नहीं बना। तो हमने जनता के सामने चुनाव में ये सारी बातों को कहा था कि हमको मौका मिलेगा तो सबसे पहले जो इंफ्रास्ट्रक्चर है विकास का, वो है सड़क, स्वास्थ्य और शिक्षा। ये तीन चीज़ों का हम लोग विकास करना चाहेंगे और इसी को प्राथमिकता देते हुए हम अपने क्षेत्र में विकास का कार्यक्रम को करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। लेकिन वहाँ पे सबसे बड़ा जो दिक्कत है कि हर काम में जनता दल यूनाइटेड के लोग सरकार का सहारा लेकर के पदाधिकारियों से अनावश्यक हस्तक्षेप करवाते हैं, जिसके चलते विकास की गति को जो बल मिलना चाहिए वो गति को बल नहीं मिल रहा।
एक सवाल यह है कि bihar के डिप्टी सीएम रेणु देवी ने कहा है कि नीतीश कुमार जो हैं वो bihar एनडीए के गार्जियन हैं, वो कहीं नहीं जाने वाले, उनका जो घर है वो काफ़ी मजबूत और सुरक्षित है।
देखिए, एक तरफ वो उनका बयान, रेणु देवी का बयान आप बता रहे हैं, दूसरे तरफ जनता दल यूनाइटेड के लोग जो बोल रहे हैं, हम लोग थोड़ी के कुछ इसमें बोल रहे हैं। केसी त्यागी साहब का बयान आपने सुना होगा। केसी त्यागी ने कहा कि हमको काफ़ी दुख है कि हमारे विधायकों को तोड़ दिया गया, और तोड़ा ही नहीं गया, उनको सरकार में जगह नहीं दिया गया। अभी यदि सरकार में भी जगह देते तो कुछ संतोष होता। तो उनके यहाँ आपस में ही इतना घींचातानी है कि bihar में ये यदि कोई मतभेद नहीं रहे तो फिर bihar का उप मुख्यमंत्री ऐसा क्यों वक्तव्य देगा कि नीतीश कुमार जी हमारे नेता हैं और हम उनके अनुसरण में हम लोग के साथ वो चलेंगे। नेता तो उनको चुन ही लिया एनडीए के लोगों ने, तो फिर बार-बार इस बात को बोल करके क्या एहसास दिलाना चाहते हैं? ये मतलब, ये मतलब साफ जाहिर करता है कि कहीं ना कहीं आपस में इन लोगों के बीच मतभेद है, विभेद है, और विभेद को पाटने के लिए, जनता को दिग्भ्रमित करने के लिए बयान दे रहे हैं।
खटपट चल रहा है। चलिए, ये थे इस्लामपुर के आरजेडी के विधायक राकेश रोशन। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही, आप देखते रहिए news4Nation.